जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप को अक्सर हबल की रिप्लेस्मेंट कहा जाता है लेकिन मैं इसे हबल का सक्सेसर कहूंगा After all James Webb Space Telescope Hubble का scientific successor है इसके सारे scientific goals Hubble से मिले results से powered हैं Hubble की science ने हमें लंबी wavelength में देखने के काविल बनाया था और अब James Webb Space Telescope in wavelength में Hubble से भी आगे तक देख पाएगा खास तोर पर जो objects हम से जितना दूर रहते हैं वो उतने ही red shifted रहते हैं जिससे उनसे आने वाली light, optical और UV से near infrared में shift हो जाती है इस वज़ा से इन दूर के objects के अध्यान के लिए हमें एक infrared telescope की जरूरत पड़ती है एक और कारण है जिसकी वज़ा से ये James Webb Space Telescope Hubble Space Telescope की replacement नहीं है जो है इनकी capabilities बेहद अलग-अलग है James Webb Space Telescope जहां हमारे भ्रहमान को मुख्यता infrared में ही देखेगा वहीं Hubble ने इसकी observations optical और UV में की है हलाकि Hubble के पास भी infrared capabilities है लेकिन James Webb Space Telescope के जितनी बहतरी नहीं इसका मतलब कि ये दोनों telescope भ्रहमान को बहुत अलग-अलग तरा से देखेंगे क्योंकि ये light की wavelength के अलग-अलग हिस्से को देख सकने के काबिल है अपनी कोर पर ये दोनों missions काफी similar है ये एक mission को भी share करते हैं जो है Space and Time के गहरे हिस्से से काफी faint और दूर के object से जुड़ी images और data को हासिल कर पाना जो कि किसी भी other instrument के लिए मुम्किन नहीं है और ये Hubble से काफी different conditions में काम करेगा James Webb Space Telescope के advanced instrument के इलावा इसमें कई major design differences भी है जैसे कि इसका primary mirror जो कि 18 hexagonal beryllium mirrors के मिलने से बना है जो कि एक single hexagonal mirror के जैसे काम कर सकते है और जिने fold करके launch किया जाएगा और इसकी sunshield James Webb Space Telescope की sunshield एक बड़ा major difference है क्योंकि Hubble Space Telescope के काम करने के बाद astronomers ने notice किya कि Hubble की observation light pollution से effect हो रही थी जो कि पिछली कई centuries से astronomers के लिए एक सरदर्द रहा था जिस वज़ा से वैग्यानिकों ने James Webb Space Telescope की sunshield को develop किया ताकि sun, earth और moon से आने वाली light और radiation को block किया जा सके Is the James Webb Space Telescope better than Hubble? James Webb Space Telescope अब तक का बनाया गया सबसे powerful space telescope है और जो हमारी मदद भ्रमान के गहरे रहस्यों को जानने में करेगा यह अब तक के किसी भी telescope के मुकाबले advanced instruments और techniques से less है जिस वज़ा से अंतरिक्ष में Hubble से कहीं ज़्यादा गहराई तक देख पाएगा James Webb Space Telescope के infrared light में देख पाने की वज़ा से यह time की beginning को बेहत करीब से देखेगा और यह dust cloud में भी देख सकने के काबिल होगा जहां पर सितारों और planetary systems का निर्मान होता है इसके साथ इस James Webb Space Telescope का mirror भी Hubble के comparison में बेहत बड़ा है comparison के लिए Hubble Space Telescope के primary mirror का diameter 4.2 meters है वहीं पर इसके James Webb Space Telescope के वो mirror 6.5 meters में फैले है जिसका मतलब है कि है Hubble के मुकाबले टाइम में ज़्यादा पीछे देख सकने के काबिल होगा क्योंकि इस James Webb Space Telescope के पास Hubble के मुकाबले 6.25 गुना ज़्यादा light collecting area है इसके साथ ये Hubble के मुकाबले काफी ज़्यादा sensitive भी है अगर बात करें ना सकी तो उनका कहना है कि James Webb Space Telescope, Hubble, Spitzer और कई और Space Observatories के मुकाबले बहतर तस्वीरें और डेटा को इकठा कर पानी के काबिल होगा इन सबी बातों को जानकर हम इस बात से agree भी कर सकती हैं कि James Webb Space Telescope हबल से बहतर है और ये हबल से सौग ना ज़्यादा पावरफुल भी What is the distance between the telescopes and the earth? Space-based telescopes के पास ground-based observatories के मुकाबले काफी advantages रहती हैं atmosphere के उपर रहने की वज़ा से उन्हें प्रिथवी की atmospheric interference के साथ deal नहीं करना पड़ता लेकिन space में होने की वज़ा से इन में आई चोटी से चोटी problem को ठीक करना काफी मुश्किल हो जाता है Hubble Space Telescope अपने mirror में आई एक चोटी सी problem के लिए काफी famous है जिसे fix करने के लिए कमिशन को launch किया गया था जिसमें astronauts ने जाकर इसके mirror में आई उस error को fix किया था इसके near earth orbit होने की वज़ा से चुकि प्रिथवी की सता से 570 km उपर है astronauts इस Hubble Space Telescope को fix कर पाने में सक्षम रहे थे लेकिन James Webb Space Telescope के case में ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये accurately earth को orbit नहीं करेगा बल्कि ये earth sun L2 लगरांची point पर रहकर अपनी observation का काम करेगा ये L2 point परिथवी से लगभग 1.5 million km से दूर है इस वज़ा से हम James Webb Space Telescope की किसी भी problem को fix नहीं कर पाएंगे क्योंकि तब ये telescope हम इंसानों के पहांच से 1.5 million km से दूर होगा इसलिए अगर इसके साथ कुछ गलत होता है तो उसका कोई fix नहीं होगा इस telescope को इस L2 point पर रखने के पीछे भी कई कारण है यहां पर यह telescope अर्थ द्वारा reflected radiation से दूर होगा जोकि इस telescope की designing choices में से एक है जो इसे ठंडा रखने में मदद करेगा इसके साथ ही L2 एक ऐसी जगा है जहां पर प्रिथ्वी और सूर्य दोनों की gravity इस telescope को एक stable जगा पर बना कर रखेगी अंतरिक्ष में जो चीज हमसे जितनी ज़्यादा दूर होती है उसे देखने के लिए हम समय में उतना ही ज़्यादा पीछे देखते हैं ऐसा इस वज़ा से है कि उस object से आने वाली light को हम तक पहाँचने में time लगता है Hubble Space Telescope हमसे कई billion light years दूर की galaxies की तस्वीरे ले सकता है या फिर बिग बैंके 480 million साल बाद बने objects की इसने कई ऐसी bodies जैसे galaxies, सितारे और planets की observation की है चुकि काफी ancient object थे लेकिन ये सभी object के ऐसी limit पर मौचूत थे जिसके आगे इन body से जुड़े सभी सवालों के जवाब है इस limit पर जाकर Hubble Space Telescope अपनी limitation के करीब पहुंच जाता है जिसके आगे वो कुछ भी देख नहीं पाता वहीं James Webb Space Telescope अपने बड़े mirror के साथ ब्रहमान के beginning को बहुत करीब से देख पाईगा आज से लगभग 13.7 billion साल पीछे तक अपनी infrared capabilities की वज़ा से James Webb Space Telescope भ्रहमान की कुछ सबसे दूर की galaxies को Hubble की visible या ultraviolet light के मुकाबले आसानी से अपनी infrared light में देख पाईगा क्योंकि भ्रहमान के expansion की वज़ा से इन distant object से आने वाली light stretch हो जाती है एक effect जिसे हम red shift कहते हैं जो light को visible wavelength से infrared में पुश कर देता है James Webb Space Telescope दुनिया की सबसे प्रीमियर space observatory है जोकि पहली galaxies, सितारों, ख्रहों और चंद्रमाओं को ब्रहमान्ट में खोजने के काबिल होगा ये telescope दूसरे सितारों का चक्कर लगाते ग्रहों की composition को study करेगा और स्वार मंडल के परे जीवन के science को खोजेगा ये James Webb Space Telescope exoplanets को observe करके उनके nature से जुड़ा बहुत कुछ जान पाएगा ये exoplanet के atmosphere को high resolution के साथ देख पाएगा और इसका infrared vision हमारे मदद इनकी composition का पता लगाने में करेगा James Webb Space Telescope ऐसी advanced technology से less है जो इसे exoplanet के atmosphere के बादल और other interference के बीच से भी देखनी में मदद करेगी ये सितारों के habitable zone में मौजूद ग्रहों को study करने वाला हमारा सबसे powerful tool होगा cost of Hubble versus cost of James Webb Hubble Space Telescope की इसकी launch के वक्त कीमत 4.7 billion dollars थी अगर हम इसमें 1993 में Hubble के repair mission की कीमत को भी डालें तो Hubble की कुल कीमत 5.8 billion dollars पड़ी थी लेकिन James Webb Space Telescope की इसकी launch तक की कुल कीमत लगभग 10 billion dollars के करीब है ये दोनों telescope ही अपनी अपनी जगा पर काफी costly भी है लेकिन इनकी कीमत इनसे मिलने वाले data की आगे कुछ भी नहीं है launch हमारे इस वीडियो के upload होने से पहले ही ये telescope successfully launch हो चुका होगा अगर आपने इसकी successful launch को देखा है तो हमें comment section में बताईए कि वो कैसी रही और आपका इस mission के बारे में क्या कहना है दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे like और share जुरूर करें और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लें बैल नोटिफकेशन आउन करना ना भूलें ताकि नई वीडियोस की नोटिफकेशन आपको upload होते ही मिल चाए थैंक यो फॉर वाचिंग दोस्तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद